नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Suraj और cse lectures by Suraj में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम एक और एग्जांपल देखेंगे Round Robin Scheduling का। ठीक है, इसमें मैंने क्वेश्चन के फॉर्म में लिया एग्जांपल, तो आइए देखते हैं क्या है। सबसे पहले हमें एक सिस्टम दिया है जिसमें चार प्रोसेस है, मतलब P1 है, P2 है, P3 and P4। तो मैं इनको लिख लेता हूँ। ठीक है, P1 है आपका, P2, P3 and P4। इनका कुछ बर्स्ट टाइम दिया है प्रोसेस का। P1 का दिया है आपका चार, P2 का दिया है आपका वन, P3 का दिया है आपका एट एंड P4 का दिया है आपका वन। ठीक है, अराइवल टाइम नहीं दिया है, मतलब सभी एक टाइम पे आए हैं। मैं यहाँ पर अगर रेडी क्यू मेंटेन करता हूँ, रेडी क्यू मेंटेन करता हूँ तो सब एक ही टाइम पे आए हैं। ठीक है, P1 सब, तो अगर अराइवल टाइम नहीं दिया है तो किस हिसाब से लेंगे हम, प्रोसेस नंबर के हिसाब से। मतलब सबसे पहले P1 आया होगा, फिर P2, फिर P3, फिर P4, ऐसे होंगे रेडी क्यू में। ठीक है, सब एक ही टाइम पे आए हैं तो हम प्रोसेस आईडी के हिसाब से लेंगे। तो क्या क्या है, then what is the completion time of process P1। तो जो P1 है प्रोसेस, इसका कंप्लीशन टाइम क्या है Round Robin Scheduling एल्गोरिथम के हिसाब से। तो आइए हम अपना बर्स्ट टाइम बनाते हैं। हाँ, और इसमें दिया है टाइम क्वांटम आपका दिया है वन दिया है। ओके, तो आइए हम अपना गैंट चार्ट बनाते हैं। सबसे पहले मेरे सारे प्रोसेस जीरो पे आ गए थे, तो मतलब सबसे पहले मेरा कौन सा आया होगा, P1 आया था। ठीक है, प्रोसेस आईडी के हिसाब से लेंगे हम, पहले P1, P2, P3, P4, तो हम रेडी क्यू में हमने रख दिया। अब यहाँ से हम देखते हुए चलेंगे। तो ज़ीरो पे मेरा P1 आया, एक टाइम पीरियड के लिए एग्जीक्यूट हुआ। ठीक है, इसका कितना एग्जीक्यूशन बच गया, तीन। अभी भी पूरा एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। ठीक है, तो मैं इसको आगे शेड्यूल कर दूंगा P1 को। ओके, अब नेक्स्ट है मेरा P2। P2 को शेड्यूल करता हूँ CPU में, एक टाइम पीरियड के लिए एग्जीक्यूट होगा क्योंकि टाइम क्वांटम वन है हमारा, तो दो टाइम पीरियड तक एक एग्जीक्यूट होगा और ख़त्म कर लेगा, मतलब हमारा P2 यहाँ से ख़त्म हो गया है। ओके, अब आती है P3 की बारी। अब P3 को शेड्यूल करेंगे CPU में। P3 को शेड्यूल किया, एक टाइम पीरियड तक चलेगा, मतलब थ्री तक, और सेवन इसका एग्जीक्यूशन टाइम बच जाएगा, मतलब P3 भी आगे क्यू में आ जाएगा क्योंकि अभी पूरा ख़त्म नहीं हुआ है, जीरो नहीं हुआ है, सात पे है। ओके, अब P4 की बारी आती है, P4 को CPU देंगे। P4 को मैंने ये CPU दिया तो ये भी एक टाइम पीरियड तक चलेगा, मतलब चार तक चलेगा। ओके, और ये अपनी एग्जीक्यूशन ख़त्म कर लेगा क्योंकि एक ही एग्जीक्यूशन टाइम था इसका, और P4 ख़त्म हो जाएगा। अब आती है P1 की बारी अगेन, तो P1 को फिर से CPU देंगे।
P1 को सीपीयू दिया एक टाइम पीरियड के लिए, ये मतलब कितना हो गया, इसका एग्जीक्यूशन रह गया दो और रह गया, मतलब अभी इसने एग्जीक्यूशन ख़त्म नहीं किया P1 ने तो आगे आ जाएगा। अब P3 की बारी, फिर से P3 को सीपीयू देंगे एक टाइम पीरियड के लिए, ठीक है, ये हो जाएगा सिक्स। अभी भी P3 ने एग्जीक्यूशन ख़त्म नहीं किया है तो फिर से आगे आ जाएगा। अब देंगे P1 को फिर से, P1 को सीपीयू दिया, सात टाइम पीरियड तक चला, एक टाइम पीरियड फिर से एग्जीक्यूशन करी इसने, अभी भी ख़त्म नहीं की है P1 ने, तो मतलब P1 फिर से आगे आ जाएगा। अब आती है P3 की बारी, P3 को सीपीयू दिया हमने, एक टाइम पीरियड के लिए देंगे, ओके, तो इसका रह जाएगा एग्जीक्यूशन टाइम पाँच रह जाएगा। अभी भी P3 ने ख़त्म नहीं किया है तो P3 को आगे क्यू में लगा देंगे। अब P1 की बारी है फिर से, अब P1 को सीपीयू दिया और नाइन टाइम पीरियड तक चलेगा ये, ठीक है, एक टाइम पीरियड तक चलेगा, मतलब नाइन पे ख़त्म हो जाएगा P1। और यहाँ पे P1 ने देख सकते हैं आप एग्जीक्यूशन अपनी ख़त्म कर लिया है, ठीक है, यहाँ पे P1 ने अपनी एग्जीक्यूशन ख़त्म कर ली है, P4 ने भी कर ली थी पहले ही, ठीक है। P1 ने अपनी एग्जीक्यूशन ख़त्म कर लिया ज़ीरो, तो मतलब कब ख़त्म करी P1 ने अपनी एग्जीक्यूशन, नाइन पे, टाइम पीरियड जब नाइन था तो P1 ने एग्जीक्यूशन ख़त्म करी। तो इसका आंसर क्या होगा, देन क्या पूछा है हमारे से क्वेश्चन में, then what is the completion time of process P1। तो पी प्रोसेस P1 का कंप्लीशन टाइम क्या है हमारा, नाइन, ठीक है। नाइन पे जो हमारा प्रोसेस P1 है वो अपनी अपना जो एग्जीक्यूशन टाइम है वो ख़त्म करेगा, जो कंप्लीट होगा प्रोसेस P1 वो नाइन पे होगा, ठीक है, Round Robin Scheduling एल्गोरिथम के हिसाब से। तो होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी, और वीडियो के लिए लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।